आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो स्टूडेंट्स, तो आइए चलते हैं अपने प्रश्न की तरफ। प्रश्न कुछ इस प्रकार है, गुबरनेकुलम कॉर्डिस संकुचनशील संरचना है जो कि, यानी कि आपको ये बता दिया गया है कि गुबरनेकुलम कॉर्डिस एक संकुचनशील संरचना है। अब इसकी आपको क्रिया बतानी है कि क्या कर रहा है, इसका आपको फंक्शन बताना है। पहला जो आपका ऑप्शन दे रखा है वो दे रखा है स्क्रूटम में वृषणों के आने के लिए उत्तरदायी होता है। वृषण किसे बोलते हैं? टेस्टिस को बोलते हैं। उदर व वृषण गुहा के बीच वृषणों के परिवर्जन प्रवर्जन के लिए उत्तरदायी होता है, या फिर वृषणों से स्पर्मेटोजोआ के निकलने में सहायता करती है, या फिर वृषणों को स्थिर बनाए रखती है। तो बेटा ये जो गुबरनेकुलम कॉर्डिस है, ये एक्चुअली में सबसे पहले हम ये देखते हैं कि जो हमारे टेस्टिस होते हैं, वृषण होते हैं, ये क्या होता है? ये एक रेट्रोपेरिटोनियल संरचना है। रेट्रोपेरिटोनियल टोनियल संरचना है। और ये जो वृषण होते हैं ना, ये हमारे पेट की पीछे की दीवार से जुड़े होते हैं। पेट की पीछे के दीवार से जुड़े होते हैं। अब बात आती है कि ये जो हमारे वृषण होते हैं, इनको पेट की पीछे की दीवारों से कौन जोड़ कर रखता है? तो बेटा ये जिस चीज से जुड़े होते हैं उसको बोलते हैं ग्यूबरनेक्यूलम। ग्यूबरनेक्यूलम क्या करता है? पेट की दीवार को, जो पीछे वाली दीवार है, उससे वृषण को जोड़कर रखता है। और यही ग्यूबरनेक्यूलम क्या करते हैं, यही ग्यूबरनेक्यूलम क्या करते हैं, वृषण को श्रोणी तक खींचकर लाते हैं। श्रोणी क्या होता है? जिसको हम स्क्रूटम भी बोलते हैं, स्क्रूटम भी बोलते हैं, वहां तक खींचकर लाती है। और फिर इस स्क्रूटम के अंदर, इस श्रोणी के अंदर, इस श्रोणी की पीछे की दीवार से, पीछे की दीवार से ग्यूबरनेक्यूलम क्या करता है? वृषण को जोड़कर रखता है। ठीक है, तो ये ये ग्यूबरनेक्यूलम क्या कर रहा है? ये ग्यूबरनेक्यूलम एक तो श्रोणी तक, स्क्रूटम तक वृषण को खींच के ला रहा है, फिर स्क्रूटम की, श्रोणी की पीछे की दीवार से इस वृषण को जोड़ कर रख रहा है, ताकि वृषण जो है वो अपनी जगह पर स्थिर रहे, इधर उधर हिले डुले नहीं। तो अगर इसमें हम ऑप्शन देखते हैं कहाँ पर ये लिखा है कि वृषण जो है वो गुबरनेकुलम जो है वो वृषण को स्थिर बनाए रखता है। तो स्टूडेंट्स अगर आप फोर्थ ऑप्शन देखोगे, ऑप्शन नंबर फोर्थ देखोगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि गुबरनेकुलम वृषणों को स्थिर बनाए रखने में मदद करता है। तो ये हमारा सही उत्तर होगा। Thank you so much.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।